नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एक कदम सबके साथ में। मित्रों, आप सभी लोग कुछ क्लास का वेट कर रहे हैं, मुझे मालूम है, बट कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से मैं क्लास नहीं ला पाई हूँ, बट फिर हम कंटिन्यू कर रहे हैं डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास को। जैसा कि आप सभी को मालूम है, अगर आप न्यू हैं तो आपको भी बता दूँ कि आदिकाल हमने कंप्लीट कर लिया है डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास से, और आज जो है पहली क्लास होगी भक्ति काल की। आदिकाल जो हमने कंप्लीट किया है उसकी लगभग पंद्रह क्लास बनी है, और एक क्लास पूरे नोट्स मैंने बनाए थे, जो पंद्रह क्लासेस थी उनके नोट्स बना के दी थी, और एक क्लास हमने उसकी वन लाइनर क्वेश्चन की दी थी। तो हमारी जो है सत्रह क्लासें हुई आदिकाल की डॉक्टर नगेंद्र की इतिहास से। ठीक है, तो इस तरीके से आपका आदिकाल कंप्लीट हो गया डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास से। आज जो है आपकी पहली क्लास है भक्तिकाल की। ओके, तो अब हम भक्तिकाल को कंप्लीट करेंगे और फिर इसके नोट्स पढ़ेंगे और फिर हम इसके वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ेंगे। एक बात और बताना चाहूँगी कि मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन भी लाऊंगी आदिकाल के, बट फ्रेंड तबीयत नहीं सही थी, इस वजह से मैं वो क्लास नहीं बना पाई हूँ, बट मैं ज़रूर लेके आऊँगी आप लोगों के लिए। ओके, तो चलते हैं, स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। बट आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि जिस तरीके से मैं एक मानवता का काम कर रही हूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ डॉक्टर नगेंद्र का इतिहास हिंदी साहित्य का, तो अगर आप लोगों को लगे कि इस क्लास को शेयर करना चाहिए जिससे और लोगों की हेल्प हो पाएगी, तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। लाइक करने से क्या होता है, लाइक करेंगे तो अगर आपको अच्छी लग रही है तो लाइक करिए। लाइक करने से ये ग्रो में रहेगी, जिससे और लोगों तक पहुंचेगी जो लोग हिंदी साहित्य से किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। ओके, बस इतना ही कहना चाहूँगी। अब चलते हैं अपनी क्लास की तरफ। तो हम यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं अध्याय तीन। ओके, अध्याय तीन से हम स्टार्ट करेंगे भक्तिकाल को, और भक्तिकाल पूर्व पीठिका। डॉक्टर नगेंद्र ने चौदहवीं सदी से सत्रहवीं सदी माना है भक्तिकाल का। चौदहवीं से सत्रहवीं सदी तक माना है भक्तिकाल का, तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ। ओके, अब हम इसकी थ्योरी पढ़ेंगे। हिंदी साहित्य के संदर्भ में भक्ति काल से तात्पर्य उस काल से है जिसमें मुख्यतः भागवत धर्म के प्रचार तथा प्रसार के परिणाम स्वरूप भक्ति आंदोलन का सूत्रपात हुआ था और उसकी लोकोन्मुखी प्रवृत्ति के कारण धीरे धीरे लोक प्रचलित भाषाएं भक्ति भावना की अभिव्यक्ति का माध्यम बनती गई और कालांतर में भक्ति विषयक विपुल साहित्य की बाढ़ सी आ गई। ठीक है, तो ये जो थी भक्ति काल का जो विस्तार हुआ, जो प्रसार हुआ, वो भागवत धर्म से ही हुआ है। ओके, तो नेक्स्ट क्या है इसे देखते हैं। परंतु यह भावना वैष्णव धर्म तक ही सीमित सीमित न थी, अपितु शैव, शाक्त आदि धर्मों के अतिरिक्त बौद्ध और जैन संप्रदाय तक इस प्रवाह से प्रभावित हुए बिना न रह सके। अब मैं यहाँ पे आपको कुछ मिनट के लिए रोकना चाहूँगी, किस लिए? पहले तो जो न्यू व्यूअर्स हैं, जो नए तैयारी करने वाले हैं, उन्हें वैष्णव संप्रदाय और शैव संप्रदाय और शाक्त संप्रदाय के बारे में नहीं मालूम होगा जो धर्म है। ये वैष्णव धर्म क्या है, वैष्णव संप्रदाय क्या है, तो जो विष्णु को मानते हैं, और आपको मालूम है विष्णु के जितने भी अवतार हैं उनको हम वैष्णव संप्रदाय में ही मानेंगे। शैव में जो शिव भक्त है वो शैव में आएंगे, और शाक्त वे हैं जो शक्ति को मानते हैं, मतलब दुर्गा को मानते हैं। और आपको मालूम है आधुनिक काल में दुर्गा को किसने माना है, तो निराला जी ने माना है, इसलिए निराला जी को शाक्त भक्त कहा जाता है। ठीक है, जो राम की शक्ति पूजा लिखी है वो शक्ति छंद पे ही लिखी गई है, उनका जो मौलिक छंद है शक्ति, तो निराला जो है शाक्त धर्म को मानने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे ये चीज़ें आपकी क्लियर हुई हैं। अब आगे बढ़ते हैं। भक्ति काल का विवेचन करने के पूर्व भक्ति भावना की परंपरा और परिवेश का संक्षिप्त परिचय पा लेना विषय को बोधगम्य बनाने में सहायक होगा। जब हम इसकी परंपरा और परिवेश को समझ लेंगे तो हमें बोधगम्य हमारा हो ही जाएगा, हमारे बोध में आ जाएंगी चीज़ें। ओके, भारतीय धर्म साधना के इतिहास में भक्ति मार्ग का विशिष्ट स्थान है। यद्यपि संहिता भाग के रचना काल तक उसके अस्तित्व का कोई परिचय नहीं मिलता है। वैदिक युग में यज्ञ अथवा कर्मकांड के माध्यम से धर्मानुष्ठान हुआ करते थे। आगे लोग जो थे प्राकृतिक वस्तुओं अथवा घटनाओं के मूल में किसी देवता की कल्पना कर लेते थे। जैसे आज भी है, प्राकृतिक अगर वस्तु में देखा जाए तो हम वृक्ष में जो है देवी देवता को मानते हैं, या किसी मठ की पूजा करते हैं तो देवी देवता को मानते हैं। तो ये वैदिक क्या आज भी प्रचलित है। ठीक है, एक कल्पना मात्र ही है कि हम इन चीज़ों में देवता को मानते हैं। हम सूर्य नमस्कार करते हैं, हम किसी नदी को प्रणाम करते हैं, नदी को माता मानते हैं, जैसे गंगा मैया कहते हैं। तो ये एक कल्पना ही कही जा सकती है। हम किसी भी वृक्ष को पूजते हैं तो वो एक कल्पना ही होगी, ये एक कल्पना ही कही जाएगी। ओके फ्रेंड, और उसे प्रसन्न रखने के लिए यज्ञ आदि का आयोजन करते थे। विनय अथवा प्रार्थना भी उनके दैनिक जीवन की उल्लासमयी अभिव्यक्ति थी। उनका ध्यान मुख्यतः ऐहिक सुखों की प्राप्ति पर केंद्रित था और वे अंतःकरण की साधना की अपेक्षा बाह्य विधानों का अनुसरण करने की ओर अधिक प्रवृत्त रहते थे।
फिर भी शुभाशुभ परिणामों में उनका विश्वास था, जिस कारण उनके अज्ञात कर्मकांड श्रद्धा से अनुप्राणित रहते थे। श्रद्धा विहीन यज्ञ का कोई अर्थ न था। अगर किसी कार्य में श्रद्धा ना हो, जैसे अभी यही मैं क्लास बना रही हूँ, अगर अपने मन से ना बनाऊँ, एक श्रद्धा से ना बनाऊँ, तो क्या आप लोगों को इंटरेस्ट होगा? नहीं होगा। मैं साढ़े दस बजे रात के साढ़े ग्यारह बजे, डेढ़ बजे क्लास बनाती हूँ, तो मुझे एक श्रद्धा है। बट आप लोग भी अगर श्रद्धा से सुन सुनेंगे इसे, तभी आपको इसमें जब इंटरेस्ट लाएंगे तभी जो है आपको इसमें से कुछ चीज़ें प्राप्त होंगी। ओके, तो किसी भी कार्य के लिए श्रद्धा होनी चाहिए। फिर यज्ञ तो एक यज्ञ है, आप देवी देवता को प्रसन्न करना चाहते हैं। इसी से श्रद्धा मूलक भक्ति का प्रादुर्भाव हुआ और आगे चलकर बहुदेववाद भी एक देववाद में परिणत हो चला था। जब यज्ञ किया गया तो बहुदेव, जो बहु देवताओं को मानते थे, तो एक देववाद का प्रचलन हो गया था। भक्त के लिए यह स्वाभाविक हो गया कि वह बिखरी हुई शक्तियों में सामंजस्य लाकर अपनी दृष्टि किसी एक में निविष्ट करे। जैसे आप सोचते हैं कि यहाँ स्मिता मैम पढ़ा रही हैं, इनके पास पढ़ लें, किसी और के पास पढ़ लें, थोड़ा किसी और के पास पढ़ लें, नहीं, पढ़िए, लेकिन एक को इष्ट मानिए कि हाँ इससे पढ़कर मुझे आगे जाना है, ठीक है, तब आपको ज़्यादा ही जो है सफलता अच्छे से हासिल होगी और वास्तविक होगी। ओके, ये मैंने एक इसी तौर पे कह दिया कि आप जिसे भी पसंद कर रहे हैं, जिस एक टीचर को पसंद कर रहे हैं, उसे फॉलो भी करिए, ठीक है। उसको अगर फॉलो करेंगे तो आप ज़रूर आगे जाएंगे। ओके, तो मैं अपना नेम नहीं ले, लेना चाहूँगी। आप किसी भी टीचर को, कोई भी आपका जो है इष्ट हो सकता है, किसी को भी आप मान सकते हैं, किसी की भी क्लास आपको पसंद आ सकती है। ओके, एक मैंने उदाहरण के तौर पे आपको दिया है। ओके, भक्त के लिए यह स्वाभाविक हो गया कि वह बिखरी हुई शक्तियों में सामंजस्य लाकर अपनी दृष्टि किसी में एक में निविष्ट करे। फलस्वरूप बहुदेवों की कल्पना सिमट कर धीरे धीरे एक में ही समाहित होने लगी और कहा जाने लगा कि विद्वान लोग उसी सत को इंद्र, मित्र, वरुण या अग्नि के नाम से पुकारते हैं। इस प्रकार सार्वभौमिक मौलिक एकता के प्रतिपादन द्वारा परमात्म तत्व की प्रतिष्ठा हो गई। प्राकृतिक शक्तियों के दैवीकरण के बाद देवताओं का मानवीकरण होने लगा, जिसकी परिणति अवतारवाद में हुई। हिंद तथा कठोर वृत्तियों का स्थान क्रमशः कोमल वृत्तियां लेने लगी, जिसका प्रभाव भक्ति साधना की विधियों पर पड़ना स्वाभाविक था। श्रमण संस्कृत द्वारा इस प्रवृत्ति को पर्याप्त प्रसिद्ध तथा प्रोत्साहन मिला। आर्यों की अनेक सभाएं तथा परिषदें हुआ करती थीं, जिनमें उपस्थित किए गए तर्क वितर्क एवं दार्शनिक विवेचन के परिणाम स्वरूप ब्राह्मण, आरण्य, उपनिषद नामक भागों की रचना हुई। जीवात्मा तथा अव्यक्त प्रकृति की भावना का उदय संभवतः इसी अवधि में हुआ है।
कर्मफल तथा जन्म जन्मांतरवाद की कल्पना के आधार पर कर्म बंधन से जीवात्मा को उन्मुक्त करने के लिए उपाय सोचे जाने लगे। कर्म जाल से पृथक रहकर परमात्म चिंतन में तल्लीन रहने के लिए तपादि की व्याख्या की गई। वैदिक उपासना ध्यान योग के रूप में परिणत हो चली, जिसमें श्रद्धा भक्ति का द्वार उन्मुक्त हो गया। मोनियर नाम आपने सुना होगा। मोनियर विलियम्स के अनुसार भक्ति शब्द जो है, शब्द की व्युत्पत्ति भज से की गई है। मोनियर विलियम्स के अनुसार बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहाँ पे ये चीज़ आपको ज़रूर वेरी इंपॉर्टेंट में हम इसे रखेंगे कि मोनियर विलियम्स के अनुसार भक्ति शब्द की व्युत्पत्ति भज से की गई है। आप इसे आधुनिक में जोड़ सकते हैं। इसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि भक्ति भावना आर्यों के दार्शनिक एवं आध्यात्मिक विचारों के फलस्वरूप क्रमशः श्रद्धा उपासना से विकसित होकर उपाध्याय उपास्य भगवान के ऐश्वर्य में भाग लेना, भज मीन्स भाग लेना, भज का अर्थ है भाग लेना, ठीक है, भक्ति मतलब भाग लेना, जैसे व्यापक भाव में परिणत हुई, वैसे भक्ति का सर्वप्रथम उल्लेख यहाँ पे भी आपको जरूर नोट करना है कि भक्ति का ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया। भक्ति का सर्वप्रथम उल्लेख श्वेता श्वेतर उपनिषद, ठीक है, और छः तैंतीस ये जो बटा है इसे आपको ज़रूर नोट कर लेना है। श्वेता श्वेतर उपनिषद में सर्वप्रथम भक्ति का उल्लेख किया गया है। यह भी उल्लेखनीय है कि आर्यों के भारत आने पर उन्हें यहाँ का के यक्ष, किन्नर, गंधर्व, असुर, व्रात्य, विद्याधर आदि जातियों की नाग में संस्कृत का परिचय मिला था। आचार्य लोग मुख्यतः सैनिक जीवन के अभ्यासी थे और उनका जातीय जीवन ग्रामीण संस्कृत पर आधारित था। इन दोनों के मिलन और पारस्परिक आदान प्रदान से भारतीय संस्कृति का विकास हुआ, जिसकी छत्र छाया में भक्ति परंपरा का बीज विकसित हुआ। वैदिक भक्ति के समानांतर दक्षिण भारत में द्रविड़ संस्कृति गर्वित पृथक भक्ति परंपरा का सूत्रपात हो चुका था। यह परंपरा ईसा पूर्व कई शक्तियों, कई शताब्दियों से चली आ रही थी, जिसमें शरणागति और समर्पण की भावना प्रबल रूप में पाई जाती थी, जो कालांतर में दक्षिणायत आचार्यों द्वारा उत्तर भारत में भी लोकप्रिय बनी। देखिए, भक्ति आई कहाँ से? भक्ति आई है दक्षिण भारत से, जिसे द्रविड़ भी कहा जाता है, संस्कृत गर्वित, ठीक है, और आकर उत्तर में प्रचलित हुई। वास्तव में कब आई है? वास्तव में ईस्वी सन में के प्रारंभिक काल में ही उत्तर और दक्षिण की दोनों परंपराओं का मिलन हो गया, जिसका निदर्शन आड्यारों तथा अडियारों के भक्ति साहित्य में सुलभ है।
जिन्हें आप आलवार संत कहते हैं, ये दक्षिण से ही आए हैं। दक्षिण भारत में ही इन्होंने प्रचार किया था, जिन्हें आडियारो या अडियारो के भक्ति साहित्य में सुलभ है। इसके अंतर्गत पूजा को भक्ति का मुख्य साधन माना गया, जिसे शिव की भांति तमिल भाषा का शब्द ठहराया गया। अब जो आ, जो आ, जो थे ये आ, आलवार भक्त, जो शिव की भक्ति तमिल भाषा का शब्द ठहराया गया, मायोन तथा तिरुमाल को भी विष्णु का पर्याय बतलाया गया। ये चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि जो कंपटीशन का दौर है उसमें क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है और इन्हीं फैक्टों से लिया जाता है आपके कोर्ट के क्वेश्चन को बनाने के लिए। ओके, स्वयं भागवत को भी कन्नड़ प्रदेश में रचित किया गया है। यह ग्रंथ मध्यकालीन भक्ति परंपरा का मुख्य प्रेरणा स्रोत बन गया है। भक्ति भावना के संदर्भ में पांचरात्र भी कम उल्लेखनीय है। इनका मुख्य उद्देश्य भक्ति मार्ग के साधन का निरूपण करना रहा है। संहिताओं ने देवालयों के निर्माण, उनमें आराध्य देव की प्रतिष्ठा और विधिवत पूजन अर्चन की व्यवस्था दी थी। इससे अवतारवाद को प्रचुर प्रश्रय मिला। ईसाई मत और इस्लाम धर्म की देन के रूप में भक्ति की स्थापना बहुत पहले ही अप्रमाणित हो चुकी थी। इधर श्रमण संस्कृति और साहित्य के आधुनिक विद्वानों ने भी परंपरा से अपना प्राचीन संबंध सूत्र दिखलाने के लिए यत्न किए, जिन्हें किसी एक ही उत्सव के भिन्न भिन्न स्रोत समझा जा सकता है। फिर भी इनमें रागात्मक शरणागति और समर्पण के वैसे विधि विविधतापूर्ण भाव विकसित नहीं है, जिनके दर्शन एवं एतद् विषयक साहित्य में अन्यत्र सुलभ हैं। तो ये चीज़ें थी, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे। अब हम देखेंगे सीमांकन, भक्ति काल का सीमांकन क्या माना जाता है, इसके बारे में देख लेते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने समय तक के साहित्यिक साक्ष्य के आधार पर भक्ति काल का निर्माण 1318 से तेरह सोलह सौ तैंतालीस तक किया है। 1318 से 1643 तक किया है। न तो आदिकाल में परिगणित सिद्धनाथ और जैन साहित्य में विद्यमान भक्ति तत्व के आधार पर इस अवधि का विस्तार उचित है और न रीतिकाल में स्फुट रूप में रचित भक्ति परक छंदों के आधार पर काल विस्तार तर्कसंगत। शुक्ल जी की स्थापना में हेर फेर की अधिक गुंजाइश तब तक नहीं दिखाई देती जब तक वैसी सामग्री क्रमबद्ध रूप में इस जो है अधिकाधिक मात्रा में उपलब्ध ना हो जाए। फिर भी भक्ति साहित्य में उन वैष्णवेतर रचनाओं की सम्मिलित करने में कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। जिस जो विषय वस्तु की दृष्टि से भी उस सीमा सीमा के अनुकृत पड़ती है, भक्ति काव्य की परंपरा परवर्ती काल तक प्रभावित रही है। किंतु उसमें जितनी यात्रा मात्रा अनुकरण की रहती है उतनी भावना के नवोन्मेष की नहीं। इसलिए जब तक ऐसी सामग्री उपलब्ध ना हो कि पुनर्विचार की आवश्यकता पड़े, तब तक सामान्यतः शुक्ल जी की स्थापना को मान्यता देनी चाहिए, को चलते रहना चाहिए, मीन्स मान्यता देनी चाहिए। अध्ययन की सुविधा के लिए भक्ति काल को चौदहवीं सदी से सत्रहवीं सदी तक मान्य माना जाता है, क्योंकि आदिकाल की रचना प्रवृत्तियाँ चौदहवीं सदी के मध्य तक पर्याप्त बलवती रही हैं। अब हम देखेंगे परिवेश, जिसमें राजनीतिक स्थिति देखेंगे मित्रों। आप लोग जो है अगर क्लास पसंद आ रही है थोड़ा जो है इसमें दिलचस्पी लेकर, इंटरेस्ट लेकर सुनना और पढ़ना, तो बहुत ही अच्छे से आपकी ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ओके, राजनीतिक स्थिति क्या थी भक्तिकाल में? पूर्व मध्यकाल का आरंभ दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक 1325 से 1351 के राजकाल में हुआ था। सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक उत्तर से दक्षिण के अपने राज विस्तार को ध्यान में रखकर उसने दिल्ली की अपेक्षा देवगिरी को अपनी राजधानी बनाने का यत्न किया और उसका नाम दौलताबाद रखा। इस प्रयास में दिल्ली प्रदेश एक दम उजाड़ हो गया। उसने एक बार तांबे के सिक्के चलाए और कई बार सुदूर जीवन पर आक्रमण की योजना बनाई। मिस्र के खलीफा से उसने अपनी राजसत्ता के लिए धार्मिक स्वीकृति भी प्राप्त की। इन जैसी बातों के अतिरिक्त उसके अपने विशिष्ट गुण भी थे, जिनके कारण वह कवि, विद्याव्यसनी तथा पक्षपात रहित सुल्तान बन गया। उसके यहाँ विद्वानों को संरक्षण भी मिलता रहता था। हिंदू प्रजा के प्रति वह उदार मना था, किंतु उसके उत्तराधिकारी फिरोज तुगलक में धार्मिक सहिष्णुता का अभाव था, इसलिए वह हिंदुओं के प्रति पक्षपात रहित नहीं रह सका। उसमें वैसी योग्यता भी न थी। फलस्वरूप अवसर पाकर कई सूबेदारों ने विद्रोह कर दिया और दिल्ली सल्तनत में बिखराव उत्पन्न हो गया। उसका उत्तराधिकारी जौना शाही, जिसका उल्लेख मुल्ला दाऊद ने चंद्रायन में किया है। अब यहाँ आपसे पूछा जा सकता है कि चंद्रायन में किस शासक का वर्णन किया गया है, उल्लेख किया गया है, तो जौना शाही, जो जो जोना शाह नाम है। उत्तराधिकारी किसका है ये भी पूछा जा सकता है, तो अभी मैंने आपको बता दिया है फिरोज तुगलक। परवर्ती सुल्तानों में से कोई बिगड़ती हुई स्थिति को संभाल न सका और सुल्तान महमूद शाह की मृत्यु के उपरांत चौदह सौ बारह में तुगलक वंश का आधिपत्य समाप्त हो गया। इसके बाद खिज्र खान ने दिल्ली में अधिकार कर सैयद वंश का शासन स्थापित किया। फ्रेंड, यहाँ पे मैं एक मिनट आपका सेकंड लेना चाहूँगी। अगर आप यूपी पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छी ये बुक है जिसे आप पढ़ सकते हैं और चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं। ओके, हिंदी साहित्य आपका यहाँ से बहुत ही अच्छे से तैयार हो सकता है। इस वंश के चार सुल्तानों में से किसी का भी नाम उल्लेखनीय नहीं है। इनसे अधिक योग्य लोदी वंश के सुल्तान सिद्ध हुए, जिनमें से कई ने भी भीषण युद्धों में भाग लिया। अंतिम सुल्तान जो था इब्राहिम लोदी था, जिसका समय चौदह सौ सत्तासी से पंद्रह सौ छब्बीस को शक्तिशाली मुगलों का सामना करना पड़ा और अंततः लोदी वंश को सल, की सल्तनत जाती रही। लोदी वंश के शासनकाल में ही केंद्रीय शासन शिथिल पड़ चुका था और मालवा आदि स्वतंत्र सूबे बनने लगे थे। देखिए, जो लोदी वंश था इसका जो हनन हुआ या कह लीजिए इसका अंत हुआ, तो उसके बाद जो है मालवा का विकास हुआ है। और आगे देखेंगे फिर हम निष्कर्ष क्या निकला यहाँ से। यहाँ से निष्कर्ष जो देखना है उसे देखते हैं। इस प्रकार भारत के राजनीतिक क्षेत्र में सन तेरह सौ तैंतालीस से सोलह सौ तैंतालीस तक की अवधि में प्रमुख जो मुस्लिम वंशों का क्रम रहा है, पठान वंश और मुगल वंश का आधिपत्य बना रहा है। इनमें लोदी, सैयद, तुगलक वंशों के सुल्तान विशेषता उल्लेखनीय रहे। इस काल में ऐसे वंशों के व्यक्ति भी समय समय पर आते रहे हैं जिन्हें किसी न किसी विद्रोह के फलस्वरूप अधिकार प्राप्त करने के न्यून न्यूनतम अवसर प्राप्त होते रहे हैं। मोहम्मद बिन तुगलक को राज्य विस्तार के कारण अपनी राजधानी उत्तर दक्षिण की ओर ले जाने की आवश्यकता अनुभव हुई और योग्य कर्मचारियों के अभाव में उसे कदा विदेशियों तक से सहयोग एवं सहायता लेनी पड़ी। फिर भी वह अपने उद्देश्य में सफल नहीं हो पाया। फिरोज शाह ने सुव्यवस्था को ध्यान में रखकर जागीर प्रथा को पुनः प्रचार किया। जो जागीर प्रथा होती है उसका जो है किसने विस्तार किया है, किसने <clears throat> उसको उसका पुनः प्रचार किया, तो फिरोज शाह ने उसे सुव्यवस्था से सुव्यवस्थित किया है और जागीर प्रथा को पुनः जो है प्रचलित किया है। किसने? तो फिरोज शाह ने। <clears throat> अपने साम्राज्य का क्षेत्रीय विभाजन कर उसने प्रत्येक क्षेत्र में कई जिले स्थापित किए, उन्हें राज्य कर्मचारियों को सौंप दिया, परंतु न्याय व्यवस्था कुरान और हदीस पर ही अवलोकन रही। इन दोनों सुल्तानों ने सैन्य शक्ति की वृद्धि पर ध्यान रखते हुए इसका संचालन सूत्र अपने हाथ में रखा था। आगे देखेंगे इसको हम नेक्स्ट, तो ये हमने निष्कर्ष देखा है। आगे देखते हैं यहाँ पे देखिए दैनिक जीवन जो रहा है, रीत रस्म में रहा है, रहन सहन जो है, पर्व त्योहार आदि की दृष्टि से तत्कालीन भारतीय जो था समाज सुविधा संपन्न और सुविधाग्रस्त इन दो वर्गों में विभक्त था। देखिए कोई भी आ, कोई भी समय हो वहाँ पे दो चीज़ें तो सामान्य रूप से चलती हैं, कई सुविधाएँ होती हैं और कई असुविधाएँ भी होती हैं। प्रथम वर्ग में राजा महाराजा, सुल्तान, अमीर, सामंत और सेठ साहूकार आते थे, जिनमें मनमाने ढंग से वैभव प्रदर्शन की उल्लासपूर्ण प्रवृत्ति पाई जाती है। आज भी होता है, जो सेठ साहूकार हैं उनके आप भव्य समय देखते होंगे, आयोजन होते हैं। लेकिन द्वितीय वर्ग जो आता है वह होता है किसान वर्ग, मजदूर वर्ग, सैनिक वर्ग, राज्य कर्मचारी और घरेलू उद्योग धंधों में लगी सामान्य जनता। ठीक है, जो आज भी है। ये आदिकाल की और भक्ति काल की बात, मध्यकाल की बात नहीं है, आधुनिक काल में भी चल रहा है। जो प्रथा परंपरा का पालन कर संतोष की सांस ले लिया करती थी, बस अपनी परंपराओं को मानते हुए चल रही है। ओके, अमीर और सामंत सूती रेशमी अथवा कार्मिक कढ़े हुए वस्त्र पहनते थे एवं बहुमूल्य नगीनों में जड़ी हुई सुनहरी अंगूठियाँ धारण करते थे, आज भी करते हैं। उनकी पत्नियाँ रत्न जड़ित सुनहले कंगन तथा मूंगा जड़ित केयर धारण करती थी, केयूर।
समाज में सुव्यवस्था लाने के यत्न होते रहते थे। रूसी व्यापारी अफनेसियन निकतन 1470 के अनुसार बहमनी राज्य के सुयोग्य वजीर अहमद गबा के समय शासकीय व्यवस्था प्रशासनीय था। भूमि की पैदावार प्रचुर थी, सड़कें लुटेरों के आतंक आतंक से रहित थी तथा राजधानी भव्य नगर के रूप में खुशहाल दिखाई देती थी। पुर्तगाली बारह वारवांसा पंद्रह सौ पंद्रह सौ सोलह के अनुसार जहाँ उमरा और वासा महलों में निवास करते थे, वहाँ कुछ लोग गलियों में निर्मित मकानों में रहते थे, जिनके सामने थोड़ी खुली जगह भी रहती थी। शेष जनता के भाग्य में झोपड़ी में रहना पड़ा था। आज भी ले रहे हैं। मुगलों के शासनकाल के विषय में आज आपने जो अभी स्थिति हुई है उसमें आपने देखा ही होगा, खुला हुआ एकदम से यथार्थ आपने देख ही लिया होगा क्या रहा है है ना। जो राजनेता थे या जो उस व्यवस्था में सुव्यवस्था में रहने वाले थे उन पर कोई फर्क भी नहीं पड़ा। लेकिन जो झुग्गी झोपड़ियों में जो मजदूर थे, सैनिक थे, उन्होंने क्या झेला है, जो किसान है, मजदूर हैं, उन्होंने क्या झेला, ये तो वही जानते होंगे, है ना। तो ये तीन जो हैं वर्ग थे, श्रमिक, नौकर और दुकानदार थे, जिन्हें ना तो कोई स्वेच्छापूर्वक कार्य करने का अवकाश था और ना यथेष्ट परिश्रमिक था, जैसे आज भी है। दुकानदारों को अपनी चीज़ें छिपा कर रखनी पड़ती थी, कहीं क्रूर कर्मचारियों की दृष्टि ना पड़ जाए, वो आज भी है। तत्कालीन साधु समाज पर भी पाखंड की काली छाया मंडराने लगी थी, वो आज भी है। गोस्वामी तुलसीदास कवितावली की निम्नलिखित पंक्तियों में तत्कालीन स्थिति का स्पष्ट परिचय दे रहे हैं। देखिए, ये पंक्ति जो है कई बार पूछी गई है कि ये किसने लिखी है, तो ये तुलसीदास जी ने लिखी है। किस रचना में लिखी है, तो कवितावली में लिखी है, स्पष्ट लिखा हुआ है। खेती न किसान को, भिखारी को न भीख, बलि वनिक को वनिज न चाकर को चाकरी, जीविका विहीन लोग सिद्ध मान सोच बस, कहे एक एकन सो कहाँ जाए का करी, कहाँ जाए का करी। तो बहुत ही स्पष्ट और यथार्थ पंक्ति है। नेक्स्ट देखते हैं, सांस्कृतिक स्थिति भी देखना जरूरी है। क्लास लंबी हो जाएगी, लेकिन आप लोगों को जब पढ़ना है तो आ, आ, बस धैर्य से सुनना है। सांस्कृतिक स्थिति, सांस्कृतिक चेतना की सर्वश्रेष्ठ अभिव्यक्ति सार्वभौम सत्य के आधार पर प्रतिष्ठित धार्मिक भावना और दार्शनिक चिंताधारा के माध्यम से हुई। कला, शिल्प, साहित्य और संगीत इन्हीं की आनुषंगिक उपलब्धियां हैं। इन सब का क्षेत्र विशाल मानव समाज है, जिसकी प्रेरणा और प्रसाद से मनुष्य जीवन यापन करता है। कला, शिल्प, साहित्य और संगीत मानव को श्रेष्ठता देने वाली यही चीज़ें हैं। इन सब का क्षेत्र विशाल है, मानव समाज है, जिनकी प्रेरणा और प्रसाद में मनुष्य जीवन यापन करता है। भारतीय जीवन में समय समय पर विदेशी विजातीय तत्वों के आते रहने के कारण परस्पर संघाते होते रहे, परंतु इन्हीं से होकर ऐसी जीवन शक्ति का संचार भी होता रहा है कि हम डूबते डूबते भी उबरते चले गए। निष्प्रभ या निस्तेज न होकर नवजीवन की अरुणिमा से महिमा मंडित होते रहे।
हमें, हम कितना भी लाचार हो जाएं, हम कितना भी गिर जाएं, लेकिन हमारी अगर हमें कुछ ऐसा है, हमारी श्रेष्ठता है कला के साथ, शिल्प के साथ, साहित्य के साथ, संगीत के साथ, तो आप हर समय अरुणिमा से महिमा मंडित होते रहेंगे। इन सब के मूल में हमारी समन्वय साधना की प्रवृत्ति उजागर रही है। और समन्वय की बात जो है भक्ति काल में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कही है। जो ब्राह्मण युग है 1800 से 600 तक से ही उत्तर भारत में व्यक्त हो चुका था। दक्षिण भारत में यह प्रवृत्ति बाद में उभरी। वैदिक देवी देवताओं के बाह्य विद्वानों में विदक कर श्रमण संस्कृत के उन्नायकों ने जीवन का नया पथ खोज निकालने का यत्न आरंभ किया, परंतु गुप्त साम्राज्य की स्थापना के अनंतर दोनों ही क्षयमान हो सके। मौर्य समाज के बिखराव के पश्चात ब्राह्मणवाद का नई ओज और तेज के साथ अभ्युत्थान हुआ। पुष्यमित्र के शासनकाल में समाज को सुव्यवस्थित करने के लिए सूत्रों, स्मृतियों की व्याख्या तथा रचना होने लगी और गौ तथा ब्राह्मणों की सुरक्षा की व्यवस्था की गई। परवर्ती गुप्त काल में वैदिक धर्म का पुनरुत्थान हुआ और देवी देवताओं तथा देवालयों की स्थापना द्वारा लुप्त प्राय धर्म व्यवस्था को पुनर्जीवित किया गया। उन दिनों वैष्णव धर्म को विशेष प्रश्रय तथा प्रोत्साहन मिला और स्मृति ग्रंथों में लोक प्रचलित विश्वासों तथा मान्यताओं को भी स्थान दिया गया। ब्राह्मणेतर श्रमणादि तत्वों से समन्वित ब्राह्मणवाद को विद्वान ने नव ब्राह्मणवाद कहा, जिसका स्वरूप वैदिक परंपरा से विच्छिन्न न होकर भी भिन्न अवश्य था। सत्य तो यह है कि ब्राह्मणवाद का भी अमिश्रित रूप में पुनरुत्थान नहीं हुआ था, दूसरों के अनेक मत विश्वास उसमें समाहित थे। इसी प्रकार नव ब्राह्मणवाद में भी ब्राह्मणवाद के अतिरिक्त श्रमण द्रविड़ तथा अन्य आदिवासियों के मत और मान्यताएं परस्पर एकीभूत हो गई थी। मित्रों, आप लोग ये मत सोचना कि मैं ये पढ़ती जा रही हूँ, ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो चीज़ें आप छोड़ते हैं यहाँ से ही आपके क्वेश्चन बनते हैं और आपके जो स्थापना और तर्क के कूट के क्वेश्चन हैं यहीं से स्पष्ट शब्द आते हैं। आप लोग अगर इसे ध्यान से पढ़ेंगे, सुनेंगे तो आप सोच लीजिए, आप ये चीज़ माइंड में सेट कर लीजिए कि यहीं से आपके एग्ज़ाम के क्लियर होने की कीज छुपी हुई है। ओके, तो ये मत सोचिएगा कि मैम पढ़ती जा रही हैं और हमारी समझ में नहीं आ रहा है, आपको समझना पड़ेगा। ठीक है, तो इसकी कुछ सामान्य विशेषताएं हैं, वो कौन सी है? धर्म विशेष का लौकिकरण, अवतारवाद की स्वीकृति, देवालयों में देवी प्रतियों की पूजा, तीर्थादि की स्थापना, धर्म के भारतीय स्वरूप का संरक्षण। अधिकांश पुराणों की रचना का भी यही हाल है। मध्यकालीन हिंदू जीवन प्रणाली पर उनका गहरा प्रभाव पड़ा है। पुराणकारों ने समन्वय साधना की प्रवृत्ति को पुनर्जागृत किया है। हर बार समन्वय की बात कही गई है मध्यकाल में। परंपरा, दृष्टिभेद, रुचि वैविध्य, देश काल तथा तत्कालीन समाज की प्रेरणा ग्रहण कर उन्होंने तदनुरूप पूजा उपासना तथा कर्मकांडियों पद्धतियों को अपनाकर उसमें दार्शनिकता का पुट दे दिया है। तत्कालीन समाज को लिया गया है, यहाँ पे आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, ओके, तत्कालीन समाज को ज़रूर लिया गया है। साधु सन्यासियों का सम्मान और स्वर्ग नरक श्रद्धा पिंडदान आदि युग की अन्य उल्लेखनीय विशेषताएँ हैं जिनकी धुरी पर हिंदू जीवन चक्र चलता रहा और इस्लाम के भारत प्रवेश के पूर्व तक अविकृत रूप में प्रचलित रहा। मध्यकालीन हिंदू समाज के दो पक्ष हमारे सामने आते हैं, एक वह जो शास्त्रों का समर्थक है, दूसरा वह जो परंपरागत विश्वासों तथा मान्यताओं अथवा स्वानुभूति का पक्षधर है। यह दूसरा पक्ष ही पौराणिक पक्ष है, परंतु वह हम बहुधा यह पाते हैं कि दोनों पक्षों में परस्पर अंतरावलंबन है। कभी जन घोषित विश्वास शास्त्र सम्मत बन जाते हैं तो कभी शास्त्र विहित मान्यताएँ जनता द्वारा अस्वीकृत हो जाती हैं। तो शास्त्र की दुहाई देने की अपेक्षा स्वानुभूति पर निर्भर करना अधिक श्रेयस्कर होगा। इसी आस्था के कारण विपक्षी अथवा विरोधी के प्रति सहिष्णुता भाव का प्रादुर्भाव हो गया है। तो अब हम यहाँ पे जो चीज़ें मैन हैं उन्हें देख लेते हैं। इन चीज़ों को आप चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि शंकराचार्य जो है उनका समय क्या है। तो शंकराचार्य जो शैव भक्त हैं, सात सौ अट्ठासी से आठ सौ बीस इनका समय है। शारीरिक भाष्य लिखा है इन्होंने। शारीरिक भाष्य किसने लिखा है? तो शंकराचार्य जी ने लिखा है। इसे आपको नोट कर लेना है। शंकराचार्य की ही भांति कुमारिल भट्ट ने भी हमारी चिंताधारा को दूर तक प्रभावित किया है। परवर्ती आचार्यों ने भी इन्हीं मतों की व्याख्या व्याख्या के रूप में विशिष्ट द्वैत केवल केवलाद्वैत, द्वैताद्वैत, शुद्धाद्वैत आदि मतों की स्थापना की है। इन सभी में ईश्वर को निरपेक्ष मानकर उनकी भक्ति का प्रतिपादन किया गया है, परंतु आत्मा, परमात्मा, मोक्ष, पुनर्जन्म आदि के सिद्धांत पर प्राय ज्यों के त्यों रह गए हैं। तो ये चीज़ें थी, आगे देख लेते हैं। इन चीज़ों को थोड़ा देखेंगे हम, स्पष्ट करेंगे। ईश्वर और मनुष्य के बीच संबंध स्थापित करने का एक माध्यम धर्म है। जाति, कुल, देश, काल और परिस्थितियों में से निरपेक्ष होकर नैतिक दायित्व का निर्वाह करना धर्म है। ठीक है, तो आप इसे देख लीजिएगा एक बार। हम अगर पढ़ेंगे तो फिर बहुत टाइम लगेगा और ये चीज़ें हैं, आप देख लीजिए। यहाँ पे कोई चीज़ जो है बहुत ज़रूरी नहीं है। मध्यकाल में जो था, मध्यकाल में हिंदू समाज की बृहत्तर इकाई गाँव था और लघुत्तर इकाई परिवार, जो जीविका के सम्मिलित साधनों में युक्त थे। नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस चीज़ को। यहाँ हम देखेंगे इस काल को मध्यकाल में अरुचि और संस्कार का प्राधान्य था। इस कारण बहुधा सामंजस्य बिगड़ जाता था और संतुलन बनाए रखने के लिए बार बार समन्वय की और उन्मुख होना पड़ता था। समन्वय हमारे संस्कार में था, इसलिए उसे लाने में विघ्न बाधाओं के रहते थी, दुर्लभ कठिनाई होती थी। और आज ही हम समन्वय करते हैं, मैनेज करते हैं चीज़ों को, है ना। तंत्रालोक में भी इसका उल्लेख है, एक रामो व्यापकोत्र शिवः परम कारणम, और भाग ये अट्ठासी है। एक शक्ति संगम तंत्र का यह उदाहरण भी धातव्य है। क्या लिखा है?
कदाचिदात्म ललिता पुरुपा कृष्ण विग्रह लोक सम्मोहनार्थ स्वरूपम बिभ्रति परा। ये जो है बहुत ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी जान लेना ज़रूरी है। दुर्गा सप्तशती है, भगवती दुर्गा वैष्णवी को अभिन्न ठहराया गया है यहाँ पे। ब्रह्मवैवर्त पुराण में शिव और श्री कृष्ण के मध्य व्यक्त हुए, हुई है। परवर्ती रचनाओं में ऐसे कई उदाहरण दिए गए हैं। तो ये चीज़ें थी जो हमने यहाँ पे देखी हैं। पंच शाखाओं का शून्य पुरुष ब्राह्मण श्रमण संस्कृतियों के मिलने की ओर था। तो ये चीज़ें थी आज जो हमने इस क्लास में पढ़ी है। और लगभग भक्तिकाल की भी दस क्लासें आपको मिलेंगी, तो आप लोग बस कंटिन्यू रहिएगा। ओके फ्रेंड, और सारी चीज़ों को आप एक बार तीस मिनट अपना दीजिएगा, एक बार सुन लेंगे तो बस आपको जो है चीज़ें याद रहेंगी हमेशा के लिए। और मैंने कोशिश की है कि इसे, इस क्लास को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाया जाए जिससे आप लोगों को भी अच्छा लगे। तो आई होप आप लोगों के लिए क्लास बेस्ट ही रहेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।